इप पातिशाला अध्यायव तीन मुद्रा और साख अध्यायव तीन मुद्रा और साख शिक्षक के लिए निर्देश अध्यायव तीन गाश मुद्रा और साख मुद्रा एक मनमोहत और कौतुहल से भरा विशय है विद्यार्थियों के लिए इस तत्व को उभारना महेत्वपूर्ण है मुद्रा का इतिहास और विभिन समयों में मुद्रा के अलग अलग रूप अपने आप में एक रोचक कहानी पेश करते हैं इस स्तर पर उदेश यह है कि विद्यार्थी समझें और पर्खें कि किन सामाजिक परिस्थितियों में मुद्रा के कौन से रूप प्रयुक्त होते थे मुद्रा के आधुनिक रूप बैंक प्रनाली से जुड़े हुए हैं इस अध्याय के पहले भाग में मुख्य विचार यही है भारत की मौजूदा स्थिती में बैंकिंग प्रनाली के कम्प्यू त्रिक्रन से मुद्रा के नए रूपों का धीरे-धीरे विस्तार हो रहा है इसके चलते विद्यार्थियों के पास इस विशय को अपने आप समझने के कई अवसर है हमें मुद्रा के कारियों पर उप्चारिक रूप से विचार करने की जरूरत नहीं है लेकिन इसे सवालों के रूप में उभरने दीजिए मुद्रा की उत्पती, मुद्रा गुनक या आधुनिक प्रणाली का प्रिश्थाधान जैसे विश्यों को अध्याय में नहीं रखा गया है, लेकिन अगर आप चाहें तो इन पर चर्चा कर सकते हैं. इस अध्याय में आप देखेंगे कि मुद्रा स्थौप, जनता के पास करेंसी तथा बैंकों में इनकी मांग जमाओं से मिलकर बनता है. यह वे मुद्रा है, जिसका लोग अपनी इच्छानुसार उत्योग कर सकते हैं और सरकार को यह सुनिश्चित करना होता है कि मुद्रा प पांच सो और एक हजार रूपए के करेंसी नोटों को अमाय घोशिक कर दिया गया. लोगों से कहा गया कि वे इन नोटों को एक निश्चित अवधी तक बैंकों में जमा कर दें और बदले में पांच सो तथा दो हजार रूपए के नए नोट प्राप कर लें. इसे पर पी और एस पॉंट टू पॉंट मशीन द्वारा नकदीरहित लेंदेन विधिया उपयोग में आई. इनको लेंदेन के लिए नकदी की आवश्यक्ता को कम करने तथा भुरष्टाचार को नियंतरित करने के लिए प्रोच साहित किया गया. विद्यार्थियों से सभी विद्यार्थियों को यह बताना भी महत्रपूर्ण है कि मौद्रिक लेंदेन के लिए प्लास्टिक कार्दों का उपयोग किया जा रहा है, लेकिन वे अपने आप में मुद्रा नहीं है. साख आर्थिक जीवन का एक महत्रपूर्ण तत्व है और इसलिए इसे अवधा प्रनात्मक्स्तर पर समझना जरूरी है. अध्याय के दूसरे भाग में इस पर नजर डाली गई है कि किसी भी साख व्यवस्था में किन पहलों को देखा जाता है तथा इसका लोगों पर क्या असर होता है. हम अपने आसपास की दुनिया में हजारों तरह की साख देखते हैं. इसलिए अच्छा होगा अगर विद्यार्थियों के परिवेश से जुरी साख व्यवस्थाओं के जरिये उन्हें इसके विभिन पहलों से अवगत कराया जाए. साख से जुरा एक अन्य महेत्वपूर्ण मुदा है कि यह सभी के लिए उपलप्ध हो, खास्तो अवगत कराया जा सकता है, लेकिन यह समझना जरूरी है कि हमारे पास सभी सवालों के जवाब नहीं है. हमें नए तरीके धूंडने की आवश्यक्ता है और यह विकास शील देशों के सामने सामाजिक चुनौतियों में से एक है. जानकारी की स्रोट इस अध्याय में और अन ग्रामीन बैंक पर जानकारी और आकरे अखब आरों और वेबसाइट से ली गई है. बैंक संबंधित आकरों की विश्ट्रित जानकारी या किसी विशिष्ट बैंक के बारे में जानने के लिए आप भारतिय रिजर्व बैंक www.rbi.org और संबंधित बैंकों की वेबसाइट पर जा सकते हैं. स्वेयम सहायता समूहों पर आकरे राश्ट्री एक रिशी एवं ग्रामीन विकास बैंक की वेबसाइट पर उपलब्द है www.naybird.org अध्यायत तीन मुद्रा और साख मुद्रा विने में का एक माध्य मुद्रा का इस्टेमाल हमारे रोजाना के जीवन का एक बहुत बढ़ा हिसा है. अपने चारों तरफ देखिए, आप किसी एक दिन में मुद्रा से जुड़े कई सौधों की पहचान कर सकते हैं. क्या आप इनकी एक सूची बना सकते हैं? बहुत सी लेन देन में आप देखेंगे कि मुद्रा के जरिये वस्तों खरीदी और बेची जा रही हैं. ऐसे कुछ मुद्रा के बदले सेवाएं प्रदान की जा रही हैं. लेकिन कुछ मामलों में हो सकता है कि लेन देन होते वक्त मुद्रा का कोई आदान प्रदान न हो, केवल बाद में भूतान करने का वादा हो. क्या आपने कभी सोचा है कि खरीदारी मुद्रा के जरिये क्यों होती है? क फिर उस मुद्रा का इस्टेमाल अपनी जरूरत की चीजें खरिदने के लिए करता है। एक जूता निर्माता का उदाहरन देखते हैं। वह बाजार में जूता बेचकर गेहुं खरिदना चाहता है। जूता बनाने वाला पहले जूतों के बदले मुद्रा प्राप करेगा औ और फिर इस मुद्रा का इस्टेमाल गेहुं खरिदने के लिए करेगा 3.1, 3.2, 3.3। जरा सोचिए कि जूता निर्माता यदि बिना मुद्रा का इस्टेमाल कि जूते का सीधे गेहुं से विनिमे करता तो उसे कितनी कथिनाई होती। उसे गेहुं उगाने वाले ऐसे किसा को खोजना परता जो न केवल गेहूं बेचना चाहता हो बलकि साथ में जोते भी खरिदना चाहता हो अर्थात दोनों पक्ष एक दूसरे से चीजे खरिदने और बेचने पर सहमती रखते हों इसे आश्यक्ताओं का दोहरा सयोग कहा जाता है एक व्यक्ति जो वस्तु बेचने की इच्छा रखता है वही वस्तु दूसरा व्यक्ति खरिदने की भी इच्छा रखता हो वस्तु विनिमे प्रनाली में जहां मुद्रा का उप्योग केव बिना वस्तों का विनिमे होता है वहां आवश्यक्ताओं का दोहरा सयोग होना अनिवारे विशिश होता है मनी इसकी तुलना में एसी अर्थ व्यवस्था जहां मुद्रा का प्रयोग होता है, मुद्रा महेत्वपूर्ण मध्यवर्ती भूमिका प्रदान करके आवश्यक्ताओं के दोहरे सयोग की जरूरत को खत्म कर देती है। चुनकी मुद्रा विनिमय प्रक्रिया में मध्यस्थता का काम करती है, इसे विनिमय का माध्यम कहा जाता है। सिकों के चलन से पहले तरह तरह की चीज़े मुद्रा के रूप में इस्टेमाल की जाती थी। उदाहरन के लिए बहुत प्रारमभिक काल से ही भारतिय अनाच और पशुका मुद्रा के रूप में इस्टेमाल करते थे। इसके बाद सोना, चांदी और तांगवे जैसी धातों के सिकों का चलन हुआ, जिसका चलन पिछली सदी तक रहा। करेंसी मुद्रा के आधुनिक रूपों में करेंसी कागस के नोट और सिके शामिल हैं। वे चीजे जो पहले मुद्रा के रूप में प्रयोग की जाती थी, उसके विप्रीत आधुनिक मुद्रा बहुमूलिद हातों जैसे सोना, चांदी और तांगवे के बने सिकों से नहीं बनी है। अनाज और पशों की तरह वे रोजमरा की चीजे भी नहीं है। आधुनिक मुद्रा का इस प्रकार का अपना कोई इस्टेमाल नहीं है। फिर इसे विनिमे का माग्यम क्यों स्वीकार किया जाता है। कानून विनिमे के माग्यम के रोप में रोपे का इस्टेमाल करने की वैधता प्रदान करता है, जिसे भारत में सौधों में अदाइगी के लिए मना नहीं किया जा सकता। भारत में कोई व्यक्ति कानूनी तौर पर रोपियों में अदाइगी को अस्वीकार नहीं कर सकता। इसलिए रुपया व्यापक स्तर पर विनिमय का माध्यम स्विकार किया गया है। बैंकों में निक्षेट लोग मुद्रा बैंकों में निक्षेट के रूप में भी रखते हैं। किसी समय पर लोगों को रोजमरा की आवश्यक्ताओं के लिए कुछ ही करेंसी की जरूरत होती है। उदाहरन के लिए हर महीने के आखिर में वेतन वाले मज़दूरों के अतिरिक्ट नकद होता है। लोग इस अतिरिक्ट नकद का क्या करते हैं? वे इसे बैंकों में अपने नाम से खाता खोल कर जमा कर देते हैं। बैंक की ये जमा स्विकार करते हैं और इस पर सूध भी देते हैं। इस तरह लोगों का धन बैंकों के पास सुरक्षित रहता है और इस पर सूध भी मिलता है। लोगों को अपनी आवश्यक्ता के अनुसार इसमें सिवधन निकालने की सुविधा भी उपलब्ध होती है। जिसका किसी बैंक में खाता है, एक निश्चित रकम के लिए चेक काता है। अर्थात, जूता निर्माता अपने बैंक को चमरा आपूर्तिकरता को यह रकम देने का आदेश देता है। चमरा आपूर्तिकरता यह चेक ले जाकर अपने बैंक खाते में जमा कर देता है। धन एक बैंक खाते से दूसरे बैंक खाते में कुछ दिनों में अंतरित हो जाता है। यह लेन देन बिना नकद की अदाइगी के पूरा हो जाता है 3.7 इस तरह हम देखते हैं कि मांग जमा में मुद्रा के अनिवारे लक्षन मिलते हैं। मांग जमा के बदले चेक लिखने की सुविधा से बिना नकद का इस्टेमाल की सीधा भूतान करना संभव हो जाता है। चुनकि मांग जमाओं को करेंसी के साथ साथ व्यापक स्तर पर भूतान का मांग जम स्विकार किया जाता है, इसलिए आधुनिक अर्थ व्यवस्था में इसे भी मुद्रा समझा जाता है. यहां आपको बैंक की भूमिका को याद रखना होगा. बैंकों के लिए इन जमा के ब पिचार करें. 1. M. सलीम भूतान के लिए 20.00 रूपे नकद निकालना चाहते हैं. इसके लिए वह चेक कैसे लिखेंगे? 2. सही उतर पर निशान लगाएं. डॉलर. सलीम और प्रेम के बीच लेन देन के बाद. क. सलीम के बैंक खाते में शेश बढ़ जाता है. 3. माग जमा को मुद्रा क्यों समझा जाता है? बैंकों की रिन संबंधी गतेविधिया बैंकों की कहानी को आगे बढ़हाते हैं. बैंक जनता से जो धन जमा खातों में स्विकार करते हैं, उसका क्या करते हैं? यहां एक दिल्चस्प क्रियाविधी काम कर रही है. बैंक जमा रकम का एक छोटा हिसा अपने पास नकद के रूप में रखते हैं. उदाहरन के लिए आजकल भारत में बैंक जमा का केवल 15 प्र बैंक जमा राशी का लोगों की रिन आवर्श्यक्ताओं को पूरा करने के लिए इस्टेमाल करते हैं. इस तरह बैंक जिनके पास अतिरिक राशी है, जमा करता एवं जिन्हें राशी की जरूरत है, कर्चदार, के बीच मध्यस्थता का काम करते हैं. बैंक जमा पर जो ब्याज देते हैं, उससे ज्यादा ब्याज रिन पर लेते हैं. कर्जदारों से लिए गए ब्याज और जमाकरताओं को दिए गे ब्याज के बीच का अंतर बैंकों की आयका प्रमुक्स रोट है. अगर सभी जमाकरता एक ही समय में अपनी धन राशी की माग करने बैंक पहुँच जाए तो क्या होगा 3.9 साथ की दो विभिन स्थितिया हमारी रोजमरा की गतेविधियों में एसे बहुत से लेन देन होते हैं जहां किसी न किसी रूप में रिन का प्रयोग होता है रिन, उधार से हमारा तातपरए एक सहमती से है जहां साहूकार करजदार को धन वस्तों या सेवाई मुहया कराता है और बदले में भविश्य में करजदार से भूतान करने का वादा लेता है अब हम निम्नलिखित दो उदाहरनों के द्वारा देखते हैं कि रिन की क्या भूमिका होती है एक त्योहार का मौसम अब से दो महीने बाद त्योहार का मौसम है और जूता निर्माता सलीम के पास शहर के एक बड़े व्यापारी से तीन हजार जोड़ी जूते की मांग आती है जिसे उसे एक महीने के अंदर पूरा करना है उत्पादन के काम को समय पर पूरा करने के लिए सलीम को सिलाए और चिपकाने के काम के लिए अतिरिक्त मजदूर रखने की आवश्यकता है उसे कचा माल भी खरिदना है इन सभी खर्चों को पूरा करने के लिए सलीम दो स्रोतों से रिन लेता है पहला, वह चमरा व्यावपारी को चमरा अभी देने का प्रस्ताव रखता है और बाद में भूतान करने का वादा करता है। दूसरा, वह इस बरे व्यावपारी से एक हजार जूतों के लिए अगरिम भूतान के रूप में नकद कर्स लेता है तथा महीना खत्म होने से पहले पहुचाने का वादा करता है। महीने के आखिर में सलीम जूते पहुचाने में काम्याब होता है। उसे अच्छा खासा लाभ भी होता है और वे उधार लिए धन की अदाइगी भी कर देता है। शूस FMT शूस FMT 1 इस प्रकार रिन एक महेत्वपूर्ण तथा सकारात्मक भूमिका अदा करता है। वह साहुकार का कर्स लोताने में असफल रहती है और साल के अंदर यह कर्स बरी रकम बन जाता है। पानी, बिजली, उतकरनों की मरमत इत्यादी पर काफी खर्च होता है। इन आक्तों को खरिदने और फसल की बिक्री होने के बीच कम से कम 3-4 महीने का अंतराल होता है। आमतोर से किसान रितो के आरंग में फसल उगाने के लिए उधार लेते हैं और फसल तयार होने के बाद वापस कर देते हैं। उधार की अदाइगी मुख्यत्य फसल की कमाई पर निर्भर है। स्वतना के मामले में फसल बरबाद हो जाने से कर्ज की अदाइगी असंभव हो गई। उसे कर्ज उतारने के लिए अपनी जमीन का कुछ हिसाब बेचना पढ़ा। रिन ने स्वतना की कमाई को बढ़ाने के बजाए उसकी स्थिती बदतर कर दी। इसे आम भाशा में कर्ज जाल कहा जाता है। इस मामले में रिन कर्जदार को एसी परिस्थिती में धखेल देता है, जहां से बाहर निकलना काफी कष्ट तदायक होता है। एक स्थिती में रिन आय बढ़ाने में सहयोग करता है, जिससे व्यक्ति की स्थिती पहले से बेहतर हो जाती है। दूसरी स्थिती में फसल बरबाद होने के कारण रिन व्यक्ति को अपने जाल में फसा देता है। स्वतना को कर्ज उतारने के लिए अपनी जमीन का एक हिसाब बेजना परता है। सपश्ट है कि उसकी स्थिती पहले की तुलना में बद्धतर हुई। रिन उत्योगी होगा या नहीं। यह परिस्थिती के खत्रों और हाने होने पर प्राप सहयोग की संभावना पर निर्भर करता है। आओ इन पर विचार करें। 1. निमनलिखित तालिका की पूर्टी कीजिए 3.1.2. मान लीजिए सलीम को व्यापारियों से औरदर मिलते रहते हैं। 6 साल बाद उसकी स्थिती क्या होगी 3. कौन से कारण हैं जो स्वतना की स्थिती को जोखिम भरा बनाते हैं। निम आज दर निश्चित कर दी जाती है जिसे कर्जदार महाजन को मूल रकम के साथ अदा करता है। इसके अलावा उधारदाता कोई समर्थक रिनाधार गिर्वी रखने के लिए की मांग कर सकता है। समर्थक रिनाधार एसी संपती है जिसका मालिक कर्जदार है जैसे की भूम इमारत, गारी, पशू, बैंकों में पुझी और इसका इस्टेमाल वे उधारदाता को गारंटी देने के रोप में करता है जब तक की रिन का भूतान नहीं हो जाता। मिधहा ने घर खरिदने के लिए बैंक से 5 लाक रूपे का कर्स लिया। इस कर्स पर ब्याज की वारशिक दर बारह प्रतिशत है और इस कर्स को 10 साल में मासिक किष्टों में लोताया जाना है। मिधहा को बैंक से कर्स लेने से पहले उसे अपनी नौकरी और वेतरन संबंधी कॉर्प दिखाने परते हैं। बैंक नए घर के सभी कागज रिनाधार के रूप में रख लेता है जिन्हें मिधहा द्वारा ब्याज समेट कर्स लोताने पर वापस किया जाएगा। मिधहा के आवास रिन के निम नलेखित विवरनों की पूर्ती करें ग्याश 3.1 एक ब्या प्रकृती पर भी निर्भर करती है। अगले भाग में एसे उदाहरन दिये गए हैं जहां विभिन रिन व्यवस्थाओं में रिन की शर्टें अलग-अलग हैं। आव इन पर विचार करें। निम उच, ब्याज दर, आसान कथिन, अदायगी की शर्टें, कम अधिक, समर्थक रिनाधार एवं आवश्यक कागजात। पटेटू प्लान्ट एफ एमटी विविद प्रकार के साथ प्रबंध एक गाउं का उदाहरन रोहित और रंजन ने कक्षा में रिन की शर्टों के बारे में पढ़ना खत्म किया था, वे अपने इलाके में प्रचलित विविद प्रकार के रिन प्रबंधों को जानने को उत्सुक थे, कौन लोग उधार देते थे, कर्जदार कौन थे, रिन की क्या शर्टे थी, उन्होंने अपने गाउं के कुछ लोगों से बात करने का फ पोर्ता सा गाउं, जहां सेचाई की सुविधाय मौजूद हैं, के एक छोटे किसान श्यामल से मिलते हैं, श्यामल का कहना है कि उसे अपनी 1.5 एकर जमीन को जोटने के लिए हर मौसम में उधार लेने की जरूरत परती है, कुछ साल पहले तक वे गाउं के महाजन से रिन ल जोटाई के मौसम की शुरूरात होने पर व्यापारी रिन पर क्रिशी संबंधित आतें, जरूटें, मुहया कराता है, जिसे फ़सल तयार हो जाने पर वापस करना होता है, रिन पर व्याज के अलावा व्यापारी किसानों से वादा लेता है कि वे अपनी फ़सल उसी को बे मुनाफ़ा कमाता है। व्यापारी को उस समय फसल खरिदने से मुनाफ़ा होता है। वह फसल सस्ते में खरिद कर बाद में कीमते बढ़ने पर बेजता है। अब हम अरुन से मिलते हैं जो एक किसान मजदूर के काम का निरिक्षन कर रहा है। अरुन के पास साथ एकर जमीन जिसे खेती के लिए बैंक से रिन मिला है। इस रिन पर वारशिक ब्याज दर आत दशमलब 5 प्रतिशत है और इसे अगले तीन वर्षों में कभी भी लोताया जा सकता है। अरुन की योजना है कि वे फसल तयार होने पर अपनी उपच का कुछ हिसाब बेचकर इस रिन की अ पटेटो फार्मिंग FMT रमा निकत के खेत में क्रिशी मजदूर के रूप में काम करती है। साल में कई महीने रमा के पास कोई काम नहीं होता और उसे अपने रोजमरा के खर्चों के लिए कर्स लेना परता है। अचानक बीमार परने पर या परिवार में किसी समारोह पर ख खर्च को भूस्वामी के यहां काम करके वापस करती है। अधिकांश तया रमा को नया रिन लेना पर जाता है जबकि वे पुराना रिन लोता भी नहीं पाती है। वर्तमान में उसे भूस्वामी के 5,000 रोपे देने हैं। यद्यपी भूस्वामी उसके साथ अच्छा व्य स्वामी नियोकता ही हैं. पटेटो 4 FMT सहकारी समितियों से रिन बैकों के अलावा घरामीन क्षेत्रों में सस्ते रिन का एक अनिस्रोट सहकारी समितियां हैं. सहकारी समिति की सदस्य अपने संसाधनों को कुछ क्षेत्रों में सहयोग के लिए एकत्र करते हैं. कई प्रकार की स सहकारी समितियां संभव हैं, जैसे किसानों, बुनकरों एवं और द्योगिक मजदूरों इत्यादी की सहकारी समितियां, क्रिशक सहकारी समिति सोनपूर के नजदी एक गांग में काम करती हैं, इसके 2300 किसान सदस्य हैं, यह अपने सदस्यों से जमा प्राप करती हैं, इस जम लोताने के बाद कर्स का दूसरा दौर शुरू किया जा सकता है। बाद कर्स का दौर के लिए रिन की शर्टों की तुलना कीजिये चार। बाद करते हैं जो की हर किसी के पास नहीं होती। पहले वर्ब में बैंकों और सहकारी समितियों से लिए कर्स आते हैं। अनौचारिक उधारदाता में साहुकार, व्यापारी, मालिक, रिष्टेदार, दोस्त इत्यादी आते हैं। आलिक्त में आप भारत के घ्रामीन परिवारों के लिए रिन के विभिन स्रोतों को देख सकते हैं। क्या अधिक रिन और चारिक क्षेतरक से आ रहा है या अनौचारिक क्षेतरक से तीन दशमलब एक दो भारतिय रिजर्व बैंक रिनों के और चारिक स्रोतों की कारेप्रनाली पर नजर रखता है। RBI, नजर रखता है कि बैंक वास्टव में नकद शेश बनाए हुए हैं। RBI, इस पर भी नजर रखता है कि बैंक केवल लाभ अरजित करने वाले व्याबसायों और व्याबपारियों को ही रिन मुहया नहीं करा रहे, बलकि छोटे किसानों, छोटे उद्योगों, छोटे कर्जदारों इत्यादी को भी रिन दे रहे हैं। समय समय पर, बैंकों द्वारा RBI को यह जानकारी देनी परती है कि वे कितना और किन को रिन दे रहे हैं और उसकी ब्याज की दरें क्या हैं। इसलिए अनौप चारिक रिन कर्जदाता को अधिक महगा परता है। रिन की उंची लागत का अर्थ है कर्जदार की आय का अधिकतर हिसा रिन की अदाएगी में ही खर्च हो जाता है। इसा भी संभव है कि जो लोग कर्ज लेकर अपना उद्यम शुरू करना चाहते हैं, वे रिन की अधिक लागत को देखकर पीछे हत जाएं। इन सभी कारणों को देखते हुए बैंकों और सहकारी समितियों को ज्यादा कर्ज देना चाहिए। इसके जरिये लोगों की आय बढ़ सकती है और बहुत से लोग अपनी विभिन जरूरतों के लिए सस्ता कर्ज ले सकेंगे। वे फसल उगा सकते हैं, कोई कारोबार कर सकते हैं, छोटे उद्योग इत्यादी लगा सकते हैं, वे नया उद्योग लगा सकते हैं या वस्तों का व्यापार कर सकते हैं। सस्ता और सामर्ख्य के अनुकूल कर्स देश के विकास के लिए अति आवश्यक है। ओचारिक और अनौचारिक साथ किसे क्या मिलता है? आलेक 2 में शहरी क्षेतरों की लोगों के लिए रिनके ओचारिक और अनौचारिक महत्व को दिखाया गया है. आलेक में गरीब से अमीर लोगों को चार भागों में दाता गया है. आप देख सकते हैं कि शहरी क्षेतरों के निर्धन परिवारों की कर्जों की 85 प्रतिशत जरूर्टे अनौचारिक स्रोतों से पूरी होती हैं। इसकी तुलना आप शहरी इलाकों के अमीर परिवारों से कीजिए। आप क्या देखते हैं? उनके केवल 10 % कर्ज अनाचारिक स्रोतों से जबकी 90 % आचारिक स्रोतों से हैं. इसी तरह की तस्वीर ग्रामीन क्षेत्रों में भी है. अमीर परिवार आचारिक रिंदाताओं से सस्ता रिंद ले रहे हैं, जबकी गरी परिवारों को कर्ज के लिए बह इस सबसे क्या पता चलता है? पहला, ओचारिक स्रोट अभी भी ग्रामीन परिवारों की कुल रिंड जरूरतों का केवल 50 प्रतिशत पूरा कर पाता है. बाकी जरूरतें अनौचारिक स्रोटों से पूरी होती हैं. अनौचारिक रिंडाताओं से लिए गे उधार पर आमतोर से ब्याज की दरें बहुत अधिक होती हैं और यह उधार करजदाताओं की आय बढ़ाने का काम कम ही कर पाता है. इसलिए बैंकों और सहकारी समितियों को अपनी गतिविधिया विशेशकर ग्रामीन इलाकों में बढ़ाने की जरूरत है ताकि करजदारों की अनौचारिक स्रो लोगों को प्राप्त हो सके. वर्तमान समय में अमीर परिवार ही ओचारिक स्रोतों से रिन प्राप्त करते हैं जबकि गरीब परिवारों को अनौचारिक स्रोतों पर ही निर्भर रहना परता है. यह जरूरी है कि ओचारिक रिन का अधिक समान वितरन हो ताकि गरीब परिव अब बैंक के जैसा कोई निरिक्षत होना चाहिए जो अनौचारिक रिंदाताओं की गतिविधियों पर नजर रखे, उसका काम मुश्किल क्यों होगा चार? आपकी समझ में गरीब परिवारों की तुलना में अमीर परिवारों के अचारिक रिनों का हिसा अधिक क्यों होता है 3.15 रजाई की सिलाई करता एक मजदूर निर्धनों के स्वयम सहायता समूव पिछले खंद में हमने देखा कि निर्धन परिवार रिंद के लिए अब भी अनौचारिक स्रोतों पर निर्भर है इसा क्यों है? भारत के सभी ग्रामीन क्षेत्रों में बैंक मौजूद नहीं है जहां कहीं मौजूद भी हैं, बैंक से कर्स लेना अनौचारिक स्रोत से कर्स लेने की तुलना में ज्यादा मुश्किल है जैसा कि हमने मेधा के मामले में देखा, बैंक से कर्स लेने के लिए रिनाधार और विशेश कागजातों की जरूरत परती है रिनाधार की अनुपलब्धता एक प्रमुक कारण है, जिससे गरीब बैंकों से रिन नहीं ले पाते दूसरी और अनौक्चारिक रिंदाता जैसे साहुकार इन कर्जदारों को व्यक्तिगत स्तर पर जानते हैं और इस कारण अक्षर बिना रिनाधार के भी रिन देने के लिए तयार हो जाते हैं कर्जदार जरूरत परने पर पुराना रिन चुकाई बिना भी नया कर्ज लेने के लिए साहुकार के पास जा सकते हैं लेकिन महाजन ब्याज की दरें बहुत उंची रखते हैं लेन देन की लिखा पढ़ी भी पूरी नहीं करते और निर्धन कर्जदारों को तंग करते हैं हाल के वर्षों में लोगों ने गरीबों को उधार देने के कुछ नए तरीके अपनाने की कोशिश की है इन में से एक विचार ग्रामीन क्षेतराय के गरीबों विशेश कर महिलाओं को छोटे छोटे स्वयम सहायता समूहों में संगठित करने और उनकी बच्चत पुंजी को एकत्रित करने पर आधारित है एक विशेश स्वयम सहायता समूह में एक दूसरे के परोसी 15-20 सदस्य होते हैं जो नियमित रूप से मिलते हैं और बच्चत करते हैं प्रति व्यक्ती बच्चत 25 रुपए से लेकर 100 रुपए या अधिक हो सकती है यह परिवारों की बच्चत करने की क्षमता पर निर्भर करता है सदस्य अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए छोटे कर्ज समूह से ही कर्ज ले सकते हैं समू इन कर्जों पर ब्याज लेता है लेकिन यह साहोकार द्वारा लिये जाने वाले ब्याज से कम होता है। एक या दो वर्षों के बाद अगर समू नियमित रूप से बच्चत करता है तो समू बैंक से रिन लेने के योगे हो जाता है। रिन समू के नाम पर दिया जाता है और इसका मक्षद सदस्यों के लिए स्वरोजगार के अवसरों का स्रजन करना है। उदाहरन के लिए सदस्यों को छोटे-छोटे कर्ज अपनी गिर्वी जमीन चुरवाने के लिए, कार्यशील पुंजी की जरूर्टे, बीज, खाद, डांस और कपरे खरिदने के लिए, घर बनाने, सिलाई की मशीन, हथक्रभा, पशू इत्यादी संपती खरिदने के लिए दिये जाते हैं। बचक और रिन गतिविधियों से संबंधी ज्यादातर महेत्वपूर्ण निर्ने समूह के सदस्य स्वयम लेते हैं। समूह दिये जाने वाले रिन उसका लक्ष, उसकी रकम, ब्याजदर, वापस लोताने की अवधियादी के बारे में निर्ने करता है। इस रिन को लोताने की जिमेदारी भी समूह की होती है। वश्यक्ताओं के लिए एक उचित ब्याजदर पर रिन मिल जाता है। इसके अतिरिक यह समूह ग्रामीन क्षेत्रों के गरीबों को संगठित करने में मदद करते हैं। इससे न केवल महिलाएं आर्थिक रूप से स्वावलम भी हो जाती हैं। बलकि समूह की नियमित बैथकों के जरीए लोगों को एक आम मंच मिलता है, जहां बेह तरह तरह के सामाजिक विश्यों जैसे स्वास्ख्य, पोशन और घरेलू हिंसा इत्यादी पर आपस में चर्चा कर पाती हैं। गुजरात में महिलाओं की स्वयम सहायता समूह की बैथक बांगलादेश का ग्रामीन बैंक बांगलादेश ग्रामीन बैंक का उचित ब्याजदरों पर गरीबों की रिन जरूरतों को पूरा करने का बरा सफल इतिहास रहा है। इसकी शुरुआत 1970 में एक छोटे पैमाने से हुई। वर्ष 2018 में ग्रामीन बैंक के अब 9,000,000 सदस्य हैं जो बांगलादेश के 81,600 गावों में फैले हुए हैं। इससे रिन लेने वाली ज्यादातर महिलाएं हैं जिनका संबंध समाज के गरीब तपके से हैं। इन कर्जदाराएं ने दिखा दिया है कि न केवल गरीब महिलाएं भरों से मन्द कर्जदार हैं बलकि वे विभिन तरह की छोटी आयवाली गतिविधियों को सफलता पूर्वक शुरू करने और चला सकने में सक्षम हैं। अगर गरीब लोगों को सही और उचित शर्टों पर रिन उपलब्ज कराया जा सकता है तो लाखों छोटे लोग अपनी लाखों छोटी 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 गतिविधियों के जरिये विकास का सबसे बरा चमतकार कर सकते हैं। बैंकों से रिन लेते हैं। बैंकों और सहकारी समितियों इत्यादी से गरीबों को मिलने वाले और चारिक रिन का हिसा बढ़ना चाहिए। ये दोनों कदम विकास के लिए जरूरी हैं। हमें भारत में रिन के और चारिक स्रोतों को बढ़ाने की क्यों जरूरत है एक्छे। गरीबों के लिए स्वयम सहायता समूहों के संगथनों के पीछे मूल विचार क्या हैं। अपने शब्दों में व्याख्या कीजिए साथ। क्या कारण है कि बैंक कुछ कर्जदारों को कर्स देने के लिए तयार नहीं होते आत। भारतिय रिजर्व बैंक अने बैंकों की गतिविधियों पर किस तरह नजर रखता है। यह जरूरी क्यूं है नौ। विकास में रिन की भूमिका का विशलेशन कीजिए दस। मानव को एक छोटा व्यवसाय करने के लिए रिन की जरूरत है। मानव किस आधार पर यह निश्चित करेगा कि उसे यह रिन बैंक से लेना चाहिए या साहुकार से चर्चा कीजिए ग्यारव। भारत में 80% किसान छोटे किसान हैं जिन्हें खेती करने के लिए रिन की जरूरत होती है। भारत में खेती करने के लिए रिन की जरूरत हैं खेती करने के लिए रिन की जरूरत होती हैं। रिन की लागत रिन का बोज बढ़ाती है। किंड्रिय सरकार की ओर से करेंसी नोट जारी करता है। भारत बैंक पर देने वाले ब्याज से रिन पर अधिक ब्याज लेते हैं। समपती है जिसका मालिक कर्जदार होता है जिसे वे रिन लेने के लिए गारंटी के रोप में इस्टेमाल करता है। तक रिन चुकता नहीं हो जाता। सही उतर का चैन करेंग धैश क स्वयम सहायता समूव में बचचत और रिन संबंधित अधिक्तर निरने लिए जाते हैं। बैंक द्वारा सदस्यों द्वारा गैर सरकारी संस्था द्वारा ख, रिन के और चारिक स्रोतों में शामिल नहीं है बैंक सहकारी समिती नियोकता। अतिरिक परियोजना कारेकलाप नीचे दी गई ताले का शहरी क्षेत्रों के विभिन लोगों के व्यवसाय दिखाती है। इन लोगों को किन उदेशियों के लिए रिन की जरूरत हो सकती है। रिक स्तंभों को भरे 3.16 आगे लोगों को दो वर्गों में विभाजित कीजिये जिन्हें आप सोचते हैं कि बैंक से कर्स मिल सकता है और जिन्हें कर्स मिलने की आशा नहीं है।